Hello everyone, welcome back to Homework Corner. आज जो वर्कशीट हम करेंगे वो है time से रिलेटेड। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने डाला है चेंज, यानी कि यहाँ पे हमें कन्वर्ट करना है। तो इस पूरे क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिक्स आवर्स को हमें करना है मिनट में, यानी कि छह घंटे को हमें मिनट में चेंज करना है। तो एक जो है आवर में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स होते हैं। तो सिक्स घंटे में कितने मिनट्स हो जाएँगे, थ्री सिक्सटी मिनट्स। नेक्स्ट है फोर आवर्स ट्वेल्व मिनट्स को हमें करना है मिनट में कन्वर्ट। तो सबसे पहले हम फोर आवर को जो है मिनट में कन्वर्ट कर लेंगे, फिर जो ट्वेल्व मिनट्स एक्स्ट्रा है उनको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ये हो जाएगा two forty minutes plus twelve minutes और टोटल हमारा हो गया यहाँ पे two hundred fifty two minutes. ठीक है, नेक्स्ट है सेवन वीक फोर डेज को हमें डेज में कन्वर्ट करना है। तो देखिए एक वीक में कितने डेज होते हैं, सेवन। कितने वीक होते हैं, सॉरी कितने डेज होते हैं एक वीक में, सात दिन होते हैं। तो सात वीक में कितने हो जाएँगे, seven multiply seven, forty nine days, and उसमें आप फोर डे जो एक्स्ट्रा है वो ऐड कर देंगे तो टोटल हमारे हो जाएँगे fifty two days. Three months three week को डेज में कन्वर्ट करना है तो वन मंथ में हम मान के चलते हैं थर्टी डेज। तो थ्री मंथ्स में कितने हो जाएँगे, नाइन्टी डेज। उसके बाद प्लस एक वीक में सात होते हैं तो थ्री वीक में कितने हो जाएँगे, ट्वेंटी वन डेज, और ये हो जाएँगे टोटल हमारे वन हंड्रेड इलेवन डेज। ठीक है, क्वेश्चन में हमें मंथ्स को डेज में कन्वर्ट करना है। तो ये मैंने अभी पीछे किया है कि एक जो मंथ होता है उसमें थर्टी डेज होते हैं। ठीक है, तो इस हिंट से आप इसको सोल्व कर सकते हैं। इसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। एट डेज को आवर में कन्वर्ट करना है तो देखिए एक दिन में, वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर्स घंटे होते हैं। तो एट डे में कितने होंगे, एट मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो one hundred ninety two days, sorry hours हो जाएँगे, घंटे निकाल रहे हैं ना, आवर्स हो जाएँगे। टू वीक में कितने आवर्स होंगे, तो टू वीक का आवर्स बताने के लिए हमें सबसे पहले दिन निकालने पड़ेंगे। तो वन वीक में होते हैं seven days, so two week में हो जाएँगे फोर्टीन डेज। अब क्योंकि एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, ठीक है, वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, तो फोर्टीन डे में कितने आवर्स हो जाएँगे, इसे आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो टोटल आवर्स हमारे निकल जाएँगे।
Three hundred thirty six hours. अब ये सेम ऐसे ही है, थ्री मंथ्स थ्री डेज को हमें वीक में निकालना है, तो सबसे पहले इसको डेज में कन्वर्ट कर लीजिए। ये हो जाएगा हमारा ninety days plus three days, तो टोटल हमारे हो गए नाइन्टी थ्री डेज। अब क्योंकि हमें पता है कि एक वीक में होते हैं सात दिन, ठीक है, सेवन डेज होते हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको सेवन से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा और ये टू रह गया, तो यहाँ पे हो जाएँगे thirteen weeks and two days, क्योंकि जो रिमाइंडर है उन्हें हम दिनों में काउंट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिल इन। फोर आवर्स में कितने मिनट होंगे? तो देखिए एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, तो फोर आवर में कितने हो जाएँगे, टू फोर्टी मिनट्स, ठीक है। देखिए एक दिन में यानी कि वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, ठीक है, और एक वीक में सात दिन होते हैं, तो सात दिन में कितने आवर्स हो जाएँगे, तो ट्वेंटी फोर को आप सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए ये आ जाएगा हमारा एट टू सिक्सटीन, यानी कि one hundred sixty eight hours हो जाएँगे। सेवन मिनट्स में कितने सेकंड हो गए, तो एक मिनट में होते हैं साठ सेकंड, तो सात मिनट में कितने हो जाएँगे, फोर हंड्रेड ट्वेंटी सेकेंड्स, ठीक है, यानी कि हम मल्टीप्लाई कर देंगे। थ्री वीक्स में कितने डेज होंगे, एक वीक में होते हैं सेवन डेज, तो तीन वीक में कितने हो जाएँगे, तीन गुना यानी कि twenty one days. Four month में कितने डेज होंगे, एक मंथ में होते हैं थर्टी डेज, ठीक है, तो फोर मंथ्स में यानी कि एक में थर्टी, दूसरे में थर्टी, तीसरे में थर्टी, फोर्थ में, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी डेज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write these date in order in which they come in the year, कि पहले कौन सी डेट आती है उस ऑर्डर में आपको लिखना है। तो सबसे पहले मंथ्स हम देखते हैं, फेब्रुअरी आता है तो फिफ्टीन फेब हमारा पहले आएगा, उसके बाद बाईस मार्च आएगा, उसके बाद आएगा हमारा twenty six July and last में आएगा टू अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Riya is five year older than Ishani. जो रिया है वो ईशानी से पांच साल बड़ी है। Ishani was born in 2008। Ishani का बर्थडे कब हुआ था, 2008 में हुआ था। तो in which year Riya born, तो देखिए जो रिया है वो बड़ी है, इसका मतलब रिया पहले हुई होगी ना, तो इसका मतलब हमें 2008 में से जो कि ईशानी हुई थी, ठीक है, ईशानी का जन्म हुआ था 2008 में और रिया उससे बड़ी है, तो यानी कि उससे पहले हुई होगी, तो यहां हम करेंगे फाइव माइनस, तो ये आ जाएगा 2003। तो इसका मतलब जो रिया है वो 2003 ईयर में पैदा हुई थी, ठीक है।
Write the time, यहाँ पर आपको time लिखना है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हो कि इनका एग्जैक्ट time क्या होगा। और ये है हमारा last question, draw the hands to show the time. तो यहाँ पे मैंने टाइमिंग दी हुई है जिसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे, अ, जो हैंड्स है वो ड्रॉ करने हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं आता है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हो कि किसका आंसर क्या आएगा।